देखिए, इस टाइप का क्वेश्चन करने का आपको मैं एक सिंपल सा तरीका बताने वाला हूँ, जो कि काफ़ी ज़्यादा आसान होने वाला है। ये क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं। छिहत्तर गाय खरीदी, चालीस, जिसमें से चालीस को उन्नीस प्रतिशत के लाभ पर छिहत्तर गाय खरीदी, इनमें से चालीस को उन्नीस प्रतिशत लाभ पर, सोलह को पच्चीस प्रतिशत लाभ पर, सोलह को कितने लाभ पर, पच्चीस प्रतिशत के लाभ पर, और और बीस को पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा गया। बीस को कितने प्रतिशत लाभ पर, पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा गया। और आगे कह रहा है इन सभी पर उसे पैंसठ सौ सत्तर रुपये का लाभ हुआ। इन सभी पर उसे कितने का लाभ हुआ, पैंसठ सौ सत्तर रुपया। और कह रहा है एक गाय का सीपी क्या होगा, तो हम मान लेते हैं कि एक गाय का सीपी सौ रुपया है, एक गाय का सीपी सौ रुपया है, तो सौ रुपये पर अगर उन्नीस प्रतिशत का लाभ होता है तो कितने का लाभ होगा, सॉरी अगर सौ पर सौ रुपये पर उन्नीस प्रतिशत का लाभ होता है तो एक गाय का सी एस पी यानी कि विक्रय मूल्य सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, एक सौ उन्नीस रुपया। वैसे ही पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है तो एक गाय पर एक गाय का कितना मूल्य हो गया, एक सौ पच्चीस रुपया। अगर वैसे ही पंद्रह प्रतिशत का लाभ होता है तो एक गाय का कितना मूल्य हो गया, एक सौ पंद्रह रुपया। यहाँ पर छिहत्तर गाय का मूल्य कितना हो जाएगा, सी पी हमने माना था सौ रुपया, तो छिहत्तर गाय का मूल्य कितना हो जाएगा, छिहत्तर सौ रुपया। और अब देखिए एक गाय का एसपी एक सौ उन्नीस रुपया, तो चालीस का कितना हो जाएगा, चालीस गुने एक सौ उन्नीस प्लस सोलह का कितना हो जाएगा, सोलह गुने एक सौ पच्चीस प्लस बीस गुने एक सौ पंद्रह। ये हमारा आ गया टोटल, ऐड कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, टोटल हमारा आ गया नौ हज़ार साठ रुपया। अब देखिए सीपी कितना था छिहत्तर सौ और एसपी कितना है नौ हज़ार साठ रुपया, तो हमारा प्रॉफिट कितना हो गया, प्रॉफिट इन दोनों को घटा देंगे यानी कि चौदह सौ साठ रुपया हमारा, नौ नौ हज़ार साठ में से छिहत्तर सौ घटाएंगे चौदह सौ साठ रुपया आ गया प्रॉफिट। और यही हमारा चौदह सौ साठ का वैल्यू कितना दिया गया है, पैंसठ सौ सत्तर रुपया दिया गया है। तो देखिए ये कितने गुना है, फोर पॉइंट फाइव गुना है। हमें किसका वैल्यू निकालना है, सौ का, तो सौ गुने फोर पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा, चार सौ पचास रुपये, यानी एक का एक का मूल्य कितना हो जाएगा, चार सौ पचास रुपया। सौ क्यों माने हैं, क्योंकि हमने शुरू में सौ ही माना था एक गाय का मूल्य, तो सौ बराबर चार सौ पचास।